Yes student, welcome here again on my channel JANKARI HITT. Myself Hit Abhilashi Sharma आपके ही हित के लिए आज फिर accountancy पर एक वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट। आज तो गागर में सागर भरने वाला काम होगा क्योंकि एक ही वीडियो में हम Cash book से रिलेटेड numerical तीनों ही Cash book के करेंगे, single, double and triple column. साथ में बात होगी contra entry. तो आज की बातों को सिंपल और समझने के लिए, सिंपल रूप से समझने के लिए मेरे साथ चलना होगा। Let's move ahead with me for today's content. Yes student, एक बात आपको बताता हूं, ये जो वीडियो है इससे ठीक पहले मैंने Subsidiary books का जो इंट्रोडक्टरी वीडियो था उसमें Cash book, Cash book की जो टाइप्स हैं, उसका बेसिक कंटेंट, Subsidiary books, वो सब कुछ क्लियर किया हुआ है। जो Subsidiary books के रिगार्डिंग, Cash book के रिगार्डिंग प्रॉब्लम है, आप इससे पहले की जो वीडियो नंबर 24 है उसको जरूर देखें इसी चैनल पर JANKARI HITT पर। अब बात करते हैं cash book and its types. Briefly करेंगे क्योंकि डिटेल में वहां बात हो चुकी है। Cash book हमें पता है it's a primary books of original entry, includes all cash and bank transactions. All receipts are recorded on debit side and all payments are recorded on credit side of cash book. It is a subsidiary as well as a principal book of original entry. मतलब क्या है भाई, primary book of original entry क्यों कहते हैं? क्योंकि ओरिजिनली जब कोई बिजनेस ट्रांजैक्शन होती है तब इसमें डायरेक्टली एंट्री हो जाती है Cash book में। Cash book में जो डेबिट साइड है उस, उसको रिसीट साइड, मतलब जब भी कुछ कैश प्राप्त होगा तो डेबिट साइड पर, और जब भी पेमेंट्स होंगी तो क्रेडिट साइड पर, तो क्रेडिट साइड को पेमेंट साइड कहते हैं। Subsidiary books है ये, इसको principal of, principal book of original entry भी कहते हैं। इसको अगर मैं कहूं ये एक तरह का सब जर्नल भी है। कैसे है वो हम आगे भी बात करेंगे। Types of cash book, single column, double column cash book, triple column cash book and petty cash book. आज हम numerical के रिगार्डिंग जो सीखना है उसको मन से सीखेंगे, पर उससे पहले ऐसे एक बार हम जो फॉर्मेट हैं उनको देख लेते हैं, जो परफॉर्मा है जिसमें हमने Cash book से रिलेटेड ट्रांजैक्शन को भरना है। सबसे पहले single column cash book या जिसको सिंपल Cash book कहते हैं, date, particulars, ledger folio, amount, ये डेबिट साइड पे है सारा, और फिर इसके बाद क्रेडिट साइड पे सेम कॉलम है, date, particulars, ledger folio and amount, ये क्रेडिट साइड। हर एक Cash book चाहे Single column है, double column है, triple column, debit side receipt side है, जो क्रेडिट साइड है वो पेमेंट साइड है। जब भी कुछ पे करेंगे बिजनेस से कैश जाएगा।
बैंक से पेमेंट होगी तो क्रेडिट साइड पर। जब भी कुछ रिसीव होगा, चाहे कैश के रूप में या चेक के रूप में, वो डेबिट साइड पर। तीनों ही कैश बुक में ये बात हमें ध्यान रखनी होगी। तो ये थी Single column. एक आप देख रहे होगे मैंने यहाँ पे वी नंबर लिखकर छोड़ दिया, नहीं भाई छोड़ा नहीं है। बहुत बार बुक्स में आप जिनके गो थ्रू होते हो अपने करिकुलम को करते हुए, वी नंबर का मतलब होता है वोचर नंबर। ये भी कॉलम होती है पर ये दोनों साइड पर होती है, फिर ये ध्यान रखना। ये क्या है, मैंने बोला कि ओरिजिनल एंट्री बुक है, कैशियर ने इसमें रिकॉर्डिंग करनी है अकाउंटेंट ने, तो वो ऐसे थोड़ी कर देगा, उसके पास कोई प्रूफ तो होना चाहिए ना कि कैश की पेमेंट हुई है या कैश रिसीव हुआ है। उसके पास जो सबसे बड़ा प्रूफ होता है वो है वोचर नंबर। वोचर क्या है? Voucher is a source document. ये कैशियर के लिए एक तरह का सोर्स है जो उसको बताता है कि कैश या बैंक के रिगार्डिंग कौन कौन सी ट्रांजैक्शन किस वोचर नंबर के अंडर हुई है, कैश प्राप्त हुआ या कैश गया बिजनेस में से। सो वोचर नंबर एक सोर्स डॉक्यूमेंट है जो एक रिसोर्स के रूप में काम करता है फॉर अ कैशियर। समझ आई मेरी बात? और फिर कैश बुक double column का performa, date, particular, ledger folio, cash, ये तो सेम है पर साथ में एक कॉलम आ गया डिस्काउंट, तो ये double column हो गए जी, दो कॉलम है, इसी कारण इसका नाम double column cash book. Same column credit side पे है, date, particular, ledger folio, cash and discount. एक बात ध्यान रखो, double column में जरूरी नहीं डिस्काउंट और कैश को ही double column cash book कहें, इसकी जगह कैश और बैंक भी हो सकता है, बैंक और डिस्काउंट भी हो सकता है। ये ध्यान रखना, कोई भी दो कॉलम इन तीनों में से, discount, cash and bank. Okay, cash book का तीसरा जो रूप है वो है triple column cash book. तीन कॉलम है, नाम बता रहा है, डिस्काउंट, कैश, बैंक। जो मैंने डबल में बताए थे कोई भी दो सकते हैं तीनों में से, अब वो तीनों के तीनों होंगे triple column cash book में। ये डेबिट साइड के बाकी सारे कॉलम सेम है, इसी तरह से क्रेडिट साइड में। इन तीनों में एक चीज आप नोट कर रहे होगे, एल एफ क्यों लिखा हुआ है, लेजर फोलियो क्यों है। यस, मैं बताता हूं आपको। देखने में तो ये ledger account की तरह लग रहे हैं, ledger account नहीं है, ये सब्सिडरी Cash Books हैं। और लेजर फोलियो इसलिए लिखा है क्योंकि इनसे आगे ledger account में पोस्टिंग होती है, तो ledger account का जो पेज नंबर होगा वो यहां पर मेंशन किया जाएगा, जो लेजर का पेज नंबर है, इसी कारण यहां पे एल एफ लिखा हुआ है। तीनों में ध्यान से देखो, लेजर फोलियो। यस, अब डायरेक्टली हम जो आज का जो मेन वीडियो का पार्ट है, numerical क्वेश्चन जिसका आप इंतजार कर रहे हैं, उसके बारे में बात करते हैं। Numerical question single column cash book का करते हैं। सबसे पहले एक बार ये क्वेश्चन पढ़ ले, numerical क्या है ट्रांजैक्शंस। हमने थर्ड दिसंबर 2014 का जो है Single column या सिंपल कैश बुक बनानी है, कैश इन हैंड। ये किसी भी पीरियड के स्टार्टिंग का बैलेंस है जो बिजनेसमैन के या कैशियर के बिजनेस के हाथ में है फर्स्ट दिसंबर को, जैसे यहाँ है तो उस डेट को। तो ये ओपनिंग बैलेंस हुआ, जैसे हम बैलेंस ब्रॉट डाउन करते थे ऐसे ये ओपनिंग बैलेंस है। पेड टू सोनू, सोनू को पेमेंट की है तो पेमेंट साइड पे आएगी। परचेज गुड्स, गुड्स परचेज की है, कैश परचेज है, परचेज की है तो पेमेंट होगी, तो payment side means credit side पर आएगी। Received cash from Prakash, Prakash से कैश प्राप्त हुआ तो डेबिट साइड पर, रिसीट साइड पर आएगा। कैश सेल की, सेल की तो कैश आ गया बिजनेस में, कैश रिसीव हुआ तो डेबिट साइड पर आएगा। Pay to S Kumar, S Kumar को पेमेंट किया तो payment side credit side, paid rent, फिर रेंट पे किया तो कहां आएगा, पेमेंट साइड क्रेडिट साइड। कैसे आएगा आओ देखते हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहां पर वो क्वेश्चन फिर यहां लिखा है ताकि हम एक एक ट्रांजैक्शन को कर सकें। Single column है, सबसे पहले डेबिट और क्रेडिट लिख के पूरा परफॉर्मा बना लिया। अब मैंने जो ये रिसीट और पेमेंट लिखा है ये हमने एग्जाम में नहीं लिखना होता, ये आपकी सुविधा के लिए है ताकि आप समझ सको, नए स्टूडेंट्स हो आप, तो डेबिट साइड में क्या होता है, जो भी कैश रिसीट होगा प्राप्त होगा वो इस साइड में, इसलिए इसको रिसीट साइड और सारी रिसीट्स यहां पर आएंगी, तो यहां पर कैश रिसीव होने वाली सारी ट्रांजैक्शन डेबिट साइड पर, और जब भी पेमेंट करेंगे तो क्रेडिट साइड पर, इसलिए मैंने रिसीट्स और पेमेंट्स लिखे हैं। सबसे पहले कैश इन हैंड, ये ओपनिंग बैलेंस है, कैश का डेबिट बैलेंस ही होता है, डेबिट साइड पर टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, याद रखना कैश का हमेशा डेबिट बैलेंस होता है, to balance brought down 7750। Second है पेड टू सोनू, सोनू को पेमेंट की है अभी, तो कैश की क्रेडिट साइड इफेक्टेड हुई, पेमेंट साइड किसके कारण हुई, सोनू के कारण, बाय सोनू 45। नेक्स्ट है परचेज गुड्स, गुड्स परचेज की है, परचेज किया तो फिर पेमेंट हुई, किसके कारण हुई, परचेज के कारण, by purchase 600। Received cash from Prakash, Prakash से कैश मिला, रिसीव हुआ तो डेबिट साइड में किसने दिया, प्रकाश ने, टू प्रकाश। इसके अलावा कैश सेल, फिर सेल की है तो बिजनेस को क्या हुआ, कैश प्राप्त हुआ, डेबिट साइड पर टू सेल। नेक्स्ट है पे to S Kumar, S Kumar को पेमेंट की तो by S Kumar payment side पर, क्योंकि कैश किसको गया, एस कुमार को। उसके बाद पेड रेंट, रेंट भी पे कर दिया 600। एक बात और है, आप देख रहे होंगे कि मैंने टू और बाय नहीं बताया, इससे पहले की वीडियो जरूर देखें जिसके बारे में बार बार कह रहा हूं, 24 नंबर वीडियो। कैश बुक में जब भी ट्रांजेक्शन करेंगे डेबिट साइड पर, जब भी रिकॉर्डिंग करेंगे टू के साथ और क्रेडिट साइड में बाय के साथ, क्रेडिट डेबिट साइड में वो सारे अकाउंट आएंगे जिनके कारण कैश रिसीव हो रहा है, तो क्रेडिट साइड में वो सारे अकाउंट आएंगे जिसके कारण पेमेंट करनी पड़ रही है, और क्रेडिट साइड में बाय के साथ और डेबिट साइड में टू के साथ। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात, बैलेंसिंग करनी सीखनी होगी, वही सिखाने वाला हूं कैसे करते हैं। सबसे पहले कैश, जो इसको अमाउंट भी लिखा होता है, कई बार बुक्स में ध्यान रखना कैश भी लिखा होता है, बात एक ही है। Amount represents cash here in this column. तो सबसे पहले firstly we are going to add the debit sides items. तीनों को जब तीन है तो तीनों को ऐड किया, तो हमारा जो टोटल था डेबिट साइड का वो मैंने यहां ग्रीन में लिखा हुआ है 9210। फिर क्रेडिट साइड की ये चार आइटम्स हैं, इनको जो ट्रांजैक्शंस थी इनका जो बैलेंस अमाउंट है इनका टोटल किया क्रेडिट साइड का, वो आया 2445। फिर इनका डिफरेंस निकाला, डिफरेंस आया 6765। तो ये छह हजार सात सौ पैंसठ रुपए यही बैलेंस है। ये जो जितना बैलेंस है यहां पर लिखा, जिस साइड का मैं वहां पर लिख दिया, और लिखा क्या, बाय बैलेंस कैरी डाउन। और दोनों साइड को बैलेंसिंग करने का मतलब क्या होता है, दोनों को बराबर करना है, बराबर तो थी नहीं, तो ये जो बैलेंस आया ये लिख के अब क्या होगी, दोनों साइड्स बराबर। यहां पर लाइन लगाएंगे, कैश बुक का ये जो दिसंबर का पीरियड था वो पूरा क्लियर। अब बात होती है ये जो हमने बैलेंस लिखा है ये डेबिट है या क्रेडिट, इसको कैसे डिसाइड करें, क्योंकि यहां पर ये मैंने यहां लिखा है ऊपर टॉप में देखो राइट हैंड साइड में, debit total is more than credit total, so here balance is known as debit balance rupees six thousand seven hundred sixty five. समझे मेरी बात, जिस साइड का टोटल ज्यादा है बैलेंस को वही कहेंगे, डेबिट ज्यादा है तो डेबिट, क्रेडिट साइड का टोटल ज्यादा है तो क्रेडिट। बैलेंस होगा कितना, जितना ज्यादा होगा, जितना उनके बीच में डिफरेंस होता है वही वो बैलेंस होता है। जैसे यहां डेबिट साइड ज्यादा है तो डेबिट बैलेंस आएगा, कितना ज्यादा है 6765, तो 6765 क्या हुआ, डेबिट बैलेंस। सेम बैलेंस जब फर्स्ट जनवरी को नेक्स्ट पीरियड शुरू हो रहा है तो फर्स्ट जनवरी को सेम बैलेंस ब्रॉट डाउन कर लेंगे, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 6765। आराम से समझो भी, बहुत काम की चीज है, सिंगल कॉलम समझ आ गई तो सारी आ जाएंगी, क्लियर होगी ना ये, ओके। अब करते हैं बात double column cash book की। Enter the following transaction in two column cash book with cash and discount column of Gopal. Cash और डिस्काउंट कॉलम बनाने हैं, कैश और बैंक भी हो सकते हैं, बैंक और डिस्काउंट भी हो सकते हैं, कोई भी दो कॉलम तीनों में से। ओके, परफॉर्मा हम कर चुके हैं, एक और क्वेश्चन को बढ़ते हैं। Cash balance that is opening balance, goods sale की है हमने तो क्या हुआ, कैश आ गया रिसीट साइड पे, बाउट गुड्स, गुड्स परचेज की, पेमेंट साइड पे पैसे देने पड़ेंगे जब परचेज की है। Received cash from Anil and discountallowed, Anil से कैश मिला है, रिसीट साइड पे, और डिस्काउंट अलाउ किया है। Okay, pay to Ram and company discountreceived, Ram and company को पेमेंट किया है, डिस्काउंट मिला है। आगे बताता हूं मैं आपको। Sold goods to Mohan, Mohan को गुड्स सेल की, cash sale, wages paid, paid to Sohan in full settlement of his account 4000, जबकि उसका अकाउंट 4000 का था, 3800 की पेमेंट करके फुल सेटलमेंट कर दी, तो जो 200 रुपए हैं वो क्या हो गया, discount. Received from Krishan after deducting 2% discount, Krishan से हमें 2% डिस्काउंट माइनस करने के बाद 4900 मिले। ये जो ट्रांजैक्शन होती है ये टिपिकल होती है, इसको मैं सिखाता हूं यहीं पर, फिर आगे बढ़ेंगे। कमीशन रिसीव्ड, कमीशन मिली है तो रिसीट साइड पे कमीशन आ जाएगा। ओके, अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट हिस्सा है, जनरली बच्चे कंफ्यूज होते हैं ऐसी ट्रांजैक्शन में जो 27 जनवरी की है। Received cash from Krishan after deducting 2% discount 4900, Krishan से भी हमें 4900 मिले 2% डिस्काउंट माइनस करने पर। अब डिस्काउंट कितना था भाई, ये कैसे निकालेंगे, ये ध्यान से देखो। इसके दो ढंग हैं। एक तो ये होता है कि हमें ग्रोस अमाउंट पता चल जाए, जितने मिले वो उसमें से माइनस कर देंगे तो डिस्काउंट आ जाएगा। दूसरा क्या है कि डायरेक्टली डिस्काउंट निकाल लो। दोनों बताता हूं। सबसे पहले ये राइट हैंड साइड पे नीचे देखो, डिस्काउंट इज इक्वल टू कैसे निकालते हैं, percentage of discount multiplied net amount received divided by 100 minus discount का जो भी परसेंटेज है वही माइनस। यहां क्वेश्चन में देखो, इस फॉर्मूले को हम प्रैक्टिकली देखते हैं। मैंने कहा परसेंटेज ऑफ डिस्काउंट, डिस्काउंट की परसेंटेज कितनी थी, 2, नेट अमाउंट रिसीव्ड को मल्टीप्लाई किया, नेट अमाउंट कितना मिला है 4900 डिवाइडेड बाय 100 माइनस डिस्काउंट, जब 100 में से 2% डिस्काउंट माइनस किया तो कितना हो गया 98 से डिवाइड किया तो डिस्काउंट आ गया 100, तो 100 रुपीज डिस्काउंट 4900 कैश मिला। क्लियर? एक ढंग और है, हम टोटल अमाउंट ड्यू भी निकाल सकते हैं। उसका फॉर्मूला क्या है, यहां देखो ग्रीन में नीचे तरफ रेड से लिखा हुआ है, ग्रॉस ड्यू से लेने कितने थे, उससे हमने पैसे लेने कितने थे, कैसे निकालते हैं, 100 multiplied by net amount received divided by 100 minus discount. 100 को जब कंप्लीट फॉर्मूला के साथ सॉल्व किया तो सेम पोजीशन आ गई। अब इसको हम न्यूमेरिकली सॉल्व करते हैं भाई। ये मैंने आपकी सुविधा के लिए क्या किया, यहां पर सेम क्वेश्चन को आप यहां पर भी लिखा है ताकि ट्रांजैक्शन की एंट्री करते हुए मुश्किल ना हो।
Cash book double column है। डबल कॉलम कौन कौन से हैं? Discount and cash. Discount and cash दोनों तरफ, बाकी वही कॉलम। सबसे पहले कैश का बैलेंस है वन थाउजेंड, तो to balance brought down, opening balance हो गया वन थाउजेंड। नेक्स्ट है सोल्ड गुड्स, गुड्स सेल की हैं, to sale eight thousand, cash sale है, डेबिट साइड पर सीट हो गया, ये पैसे आ गए। नेक्स्ट है बाउट गुड्स, गुड्स परचेज की हैं, बाउट मतलब खरीदना, बाय परचेज फिफ्थ ऑफ जनवरी, पांच जनवरी को पांच हजार की कैश पेमेंट करके हमने परचेज कर ली। Received cash from Anil and discountallowed, अब अनिल से कैश मिला, टू अनिल, अनिल से कैश मिला फोर थाउजेंड एट हंड्रेड, ये लिखा हुआ है यहां पर, और डिस्काउंट कितने टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड डिस्काउंट आ गया। नेक्स्ट है pay to Ram and company and discountreceived, Ram and company को पेमेंट की तो by Ram and company, discount कितने थ्री हंड्रेड और पेमेंट कितनी की है सिक्स थाउजेंड की। नेक्स्ट ट्वेल्थ जनवरी की एंट्री को ध्यान से देखें, क्या है इसमें, sold goods to Mohan, Mohan को गुड्स सेल की है, ये क्रेडिट ट्रांजैक्शन है, नाम दिया हुआ है, कैश लिखा नहीं था। क्रेडिट ट्रांजैक्शन Cash book में नहीं आएगी क्योंकि Cash book में सिर्फ वही ट्रांजैक्शन आती हैं जो कैश और बैंक से हों, तो ये क्रेडिट है, ये नहीं आएगी। इसको हम नीचे नोट लिख देते हैं एंड में, कि क्वेश्चन के एंड में लिख देते हैं, एग्जाम्स में अगर प्रॉब्लम हो तो वहां लिख देते हैं कि क्योंकि twelfth January entry is not related with the cash और बैंक। नेक्स्ट है कैश सेल, कैश सेल की है तो पैसे रिसीट हुए, टू सेल थर्टींथ ऑफ जनवरी की। वेजेस पेड एटीन्थ को पे की है वेजेस अठारह जनवरी को बाय वेजेस, क्योंकि पेमेंट साइड है, इक्कीस सौ रुपए की वेजेस पे कर दी। नेक्स्ट है paid to Sohan in full settlement of his account four thousand, four thousand का उसका टोटल अकाउंट था, उसको पेमेंट कर दी हमने, और कितनी पेमेंट की थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड की, और अकाउंट फुल सेटल कर दिया। इसका मतलब जो डिफरेंस है वो डिस्काउंट, जब हमने पे किया तो डिस्काउंट मिल गया। पेमेंट साइड पे बाय सोहन टू हंड्रेड डिस्काउंट थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड की payment. Received from Krishna after deducting two percent discount four thousand nine hundred. मैंने पिछली स्लाइड में आपको बताया था डिस्काउंट कितना आया था हंड्रेड, टू कृष्णा फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड उससे रिसीव हुआ और हंड्रेड रुपीज डिस्काउंट हमने उसको दे दिया। नेक्स्ट है कमीशन रिसीव्ड, फिर रिसीट साइड पे टू कमीशन फोर हंड्रेड। अब आप ध्यान से देखो इस सारे में जो जब जब पैसा रिसीव हुआ तो हमने डेबिट साइड पर लिखा, जिस ट्रांजैक्शन के कारण पेमेंट हुई तो क्रेडिट साइड पर। क्लियर। अब इसका बैलेंस वैसे ही करेंगे, सारे डेबिट का टोटल किया, डेबिट की जो चारों आइटम है जब इनका टोटल किया वो है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड।
क्रेडिट साइड की जो आइटम्स हैं हमने इनका टोटल किया चारों का, तो वो आया 16,900। डिफरेंस क्या हो गया 9,700, क्योंकि डेबिट ज्यादा है तो ये डेबिट बैलेंस हुआ। तो यहां पर बाय बैलेंस कैरी डाउन जितना भी डेबिट बैलेंस निकला था वो यहां पर लिखा। इससे क्या हो गया, दोनों साइड्स का टोटल हमने बैलेंस्ड कर दिया। इसी को तो बैलेंसिंग कहते हैं। बैलेंसिंग होती कैसे है, जितना डिफरेंस है वो डालकर दोनों साइडों को बराबर, क्योंकि डेबिट साइड का टोटल ज्यादा था। अगर कोई पूछ ले ये डेबिट बैलेंस है या क्रेडिट, हम क्या कहेंगे, ये डेबिट बैलेंस है। ओके, वही बैलेंस हमने ब्रॉट डाउन कर लिया, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 9700। सबसे इंपॉर्टेंट बात आप देख रहे होंगे कि डिस्काउंट का बैलेंस क्यों नहीं किया, नहीं करते कभी भी, कभी भी डिस्काउंट कॉलम का बैलेंस नहीं करते। ये मैंने ऊपर यहां रेड में एक हाईलाइटर बनाया हुआ है, never balanced discount column as both represents two different accounts. दोनों अलग अलग अकाउंट है भी, कैश तो जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं दोनों तरफ वो कैश अकाउंट है, लेकिन एक discountallowed है डेबिट वाला, क्रेडिट साइड वाला जो डिस्काउंट है वो discountreceived है। यहां पे मैंने लिखा नहीं, ध्यान रखो, discountallowed डेबिट, जो discountreceived है वो कौन सा है, क्रेडिट। इसलिए इनका टोटल नहीं करते, दोनों डिफरेंट अकाउंट है। ओके क्लियर, ये थी double column कैश। अब triple column cash book से पहले एक बात मैं आपको बताता हूं, कॉन्ट्रा एंट्रीज। जब भी कोई ट्रांजैक्शन ऐसी हो, एक ही ट्रांजैक्शन में कैश और बैंक कॉलम दोनों पे इफेक्ट पड़े तो उसको हम contra entry कहते हैं। यहां लिखा हुआ है any transaction which affects both cash and bank columns in cash book, it is known as contra entry and written as with C, जो अल्फाबेट है सी के साथ लिखेंगे लेजर फोलियो कॉलम में, ताकि वो शो हो जाए, हाईलाइट हो जाए कि ये contra entry है। और ये दोनों तरफ इसकी पोस्टिंग होगी, क्योंकि ये कैश डेबिट है तो कैश के डेबिट वाले साइड पर होगी, बैंक डेबिट है तो बैंक के डेबिट साइड में होगी, अगर क्रेडिट है तो क्रेडिट साइड में। contra entry होती कब कब है, तीन केस होते हैं। Cash deposited into bank, bank में कैश जमा कराओ तब भी contra entry, क्योंकि बैंक में कैश रिसीव हो गया, बिजनेस से कैश चला गया, तो कैश विड्रॉन फ्रॉम बैंक, जब विड्रा करेंगे कैश बिजनेस में आ गया और बैंक में कैश कम हो गया। ये जो थर्ड है ये सबसे इंपॉर्टेंट और कंफ्यूजिंग होती है बच्चों के लिए, cheques deposited into bank, cheque bank में जमा करवाया, ये कॉन्ट्रा कैसे होगी, इसको ध्यान से समझो। इसके बारे में मैंने यहां लिखा है कौन सा cheque, which is deposited in bank some other day than the date of receive. जिस दिन वो चेक मिला था उस दिन जमा नहीं करवाया, किसी और दिन जमा करवाया। इसका मतलब क्या हुआ, जिस दिन वो मिलता है उस चेक को उस दिन कैश मानते हैं एज ए कैश ट्रांजैक्शन, जैसे कैश रिसीव होता है। और जब उसको बैंक में जमा करवाया जाता है तो उसका जो ट्रांजैक्शन होती है just like cash deposited into bank जैसे होती है वैसे उसको किया जाता है, तो वो contra entry होती है। क्लियर?
अब करते हैं triple column cash book. Prepare a cash book with the help of following information for December 2015। Suitable cash book लिखा हुआ है, सूटेबल तो हम सोचेंगे, क्वेश्चन को पढ़ो। Started business with cash, business शुरू किया कैश के साथ, cash paid into bank, bank column भी आ गया, और triple column बना लेते हैं जब कैश और बैंक है, ठीक है। चलो मान भी लेते हैं triple column है। चलो जी, cash paid into bank, bank में कैश जमा करवाया तो contra entry है। Purchase goods from Sushmita, Sushmita से गुड्स परचेज किए हैं बट ये क्रेडिट परचेज है, ये नहीं आएगी कैश बुक में। Sold goods to Dinkar and receive a cheque, Dinkar को गुड्स सेल की और चेक प्राप्त किया। Paid to Sushmita cash, Sushmita को पेमेंट कर दी, जो फिफ्थ दिसंबर को हमने उससे गुड्स परचेज की थी उसकी पेमेंट टेंथ दिसंबर को की है। ये ट्रांजेक्शन आएगी कैश बुक में। Cheque received on December six two thousand seven deposited into bank, not 2007, 2015, this one is 2015 है, ये ध्यान रखना। जो 6 दिसंबर को ये चेक मिला था दिनकर से वो बैंक में जमा करवा दिया, यही मैं कह रहा था। जिस दिन गुड्स सेल की दिनकर से चेक मिला था उसको हम कैश मानेंगे, और जब अब जमा करवाया तो उसको कैश डिपॉजिट माना जाएगा 14 दिसंबर को। Sold goods to Rani, Rani को गुड्स सेल की है, क्रेडिट सेल है, ये नहीं आएगी कैश बुक में, नाम लिखा हुआ है कैश नहीं लिखा, इसका मतलब क्रेडिट सेल है। Cart is paid in cash, cart is pay किया है, पेमेंट साइड पे आ जाएगा। Received cash from Rani, Rani से कैश मिल गया, रिसीप्ट साइड पे आ जाएगा। कमीशन रिसीव्ड, कमीशन मिल गई है तो डेबिट साइड पे। Drew cash for personal use, personal use के लिए बिजनेस ने बिजनेस से कैश निकाल लिया, ड्राइंग्स तो निकाला तो बिजनेस में कैश कम हो गया ड्राइंग्स के कारण। ओके, आओ देखते हैं इसको हमने करना कैसे है। सबसे पहले मैंने नीचे क्वेश्चन को लिखा है सुविधा के लिए, ताकि ऊपर जो कैश बुक बनी है उसको समझने में आसानी हो। triple column cash book है, हमने बना ली, डिस्काउंट की कॉलम नहीं है, मैंने ट्रिपल समझानी थी, डिस्काउंट आपको समझा चुका हूँ। ट्रिपल में यही होता है कि डिस्काउंट की कॉलम यहाँ भी और यहाँ भी, हम अगर इसको double column भी बना लेते तब भी चल जाता हमारा काम। हाँ जी, started business with cash, business शुरू किया कैश के साथ, कैपिटल आ गई बिजनेस में, हमें पता है कैश जब बिजनेस में इंट्रोड्यूस किया जाता है वो कैपिटल के कारण होता है। To capital one lakh twenty thousand cash receive हो गया, डेबिट साइड है। Cash paid into bank, bank में कैश पे किया। अब contra entry को ध्यान से समझो, बैंक में जब कैश पे किया तो बैंक में तो बैलेंस रिसीव हो गया, बैंक का अकाउंट बढ़ गया, तो बैंक डेबिट साइड पे, बैंक पे इफेक्ट किसका है, कैश का, टू कैश, और यहां पर क्या लिख दिया, सी contra entry. अब इस एंट्री का कारण जब बैंक में कैश जमा करवाया तो कैश चला भी गया, कैश की पेमेंट होगी एक तरह से बैंक को, तो हमने क्या किया, पेमेंट साइड में कैश कम कर दिया फिफ्टी थाउजेंड के साथ। कैश अकाउंट पे इफेक्ट किसका है, बैंक का, बाय बैंक। ओके, बैंक के कारण क्या हुआ, कैश कम हुआ, तो बाय बैंक। ये भी contra entry दोनों तरफ लिखनी होती है, contra entry आएगी हमेशा ऐसे भी दोनों तरफ। Purchase goods from Sushmita, Sushmita से गुड्स परचेज किए, क्रेडिट परचेज आएगी, कैश बुक में नहीं आएगी। Sold goods to Dinkar and receive a cheque, अब दिनकर को गुड सेल की चेक मिला तो हम इसको सीधा बैंक में मान लेते, अगर ये 14 दिसंबर वाली एंट्री ना होती, बाद में भी चेक बाद में जमा करवाया, लेकिन अब इसको कैश माना जाएगा। 6 दिसंबर टू दिनकर, दिनकर से एक तरह से जो चेक था उसको हम कैश मान रहे हैं, कैश के रूप में 20,000 मिले। एक्चुअली चेक है बिजनेस में, बट बाद में जमा करवाया तो उस दिन तक उसको चेक मानेंगे, जब चेक को कैश मानेंगे जब तक बैंक में जमा नहीं होगा। नेक्स्ट ही पे टू सुष्मिता, सुष्मिता को पेमेंट कर दी, उसको जो करनी थी, बाय सुष्मिता, बाय सुष्मिता 20,000 की कैश की payment. Cheque received on December 6 2015 deposited into bank, bank में जमा करवा दिया वही चेक, अब जमा करवाया तो ये CONTRA ENTRY होगी। जमा करवाया, कैश जमा करवाया 20,000, तो बैंक 20,000 के साथ प्लस हो गया, बैंक में कैश रिसीव हो गया। जो बैंक जो डेबिट साइड में बैंक हुआ है तो हुआ किसके कारण, कैश के कारण, टू कैश CONTRA ENTRY। उसी तरह से कैश कम हो गया बिजनेस में से, बाय बैंक, बैंक के कारण कम हुआ, contra entry। Okay, next one eighteen की sold goods to Rani, Rani को गुड्स सेल की है, नाम लिखा हुआ है अभी, कैश लिखा नहीं तो क्रेडिट सेल है, ये नहीं आएगी। Cartage paid in cash, cartage payment कर दी भी, किराया था रास्ते की वस्तुओं को लेके आने का, बाय कार्टेज पेमेंट साइड 500। उसके बाद है received cash from Rani, Rani से कैश अब मिला है जो सेल की थी, अब ये ट्रांजेक्शन आएगी क्योंकि कैश को इफेक्ट कर रही है। टू रानी रिसीट साइड पे to cash 12,000, commission received, commission मिली है फिर रिसीट साइड पे to commission 5,000, drew cash for personal use, personal use के लिए कैश बिजनेस से निकाल दिया, मतलब बिजनेस का कैश कम हो गया, बाय ड्राइंग्स 2,000। ओके, ये सारा करने के बाद बैलेंसिंग करनी है। अब मैंने बताया था डिस्काउंट तो है नहीं, होता तो होता क्या, डिस्काउंट की डेबिट का टोटल अलग करते, क्रेडिट का इधर करते, पर दोनों तरफ अब क्या लिख देंगे, नील नील नील, मतलब जीरो। अब कैश की बैलेंसिंग करेंगे, कैश के डेबिट साइड का सबका टोटल किया क्योंकि कैश का बैलेंस हमेशा डेबिट होता है, तो 1,57,000। क्रेडिट साइड का टोटल किया और उसमें से जब माइनस किया जो डिफरेंस आया वो आया 64,500। उसको हमने वहां लिखा बाय बैलेंस कैरी डाउन 64,500 और दोनों तरफ का बैलेंस्ड हो गए 1,57,000। अब ये जो बैलेंस है क्योंकि डेबिट साइड का टोटल ज्यादा था तो ये क्या है, डेबिट बैलेंस। इसी बैलेंस को हम फर्स्ट जनवरी को ब्रॉट डाउन कर लेंगे to balance brought down debit side पर। क्लियर। इसी तरह से बैंक का, बैंक का डेबिट साइड का टोटल किया 70,000, क्रेडिट साइड में कुछ भी नहीं है अभी, तो सारे ही बैलेंस हो गया जी, क्योंकि बैलेंस्ड करना है अकाउंट को, तो 70,000 ही डाले दोनों साइड ऑफ 70 70,000 टोटल बराबर। ये जो बैलेंस है डेबिट साइड ज्यादा है तो बैंक का भी डेबिट बैलेंस हो गया, सेम बैलेंस हमने ब्रॉट डाउन कर लिया। कई बार क्वेश्चन पैदा होता है क्या बैंक का क्रेडिट बैलेंस हो सकता है?
कैश का कभी भी नहीं हो सकता, पर बैंक का क्रेडिट बैलेंस हो सकता है अगर बैंक से बिजनेसमैन ने ओवरड्रान किया हो। इसको ओवरड्रान या ओवरड्राफ्ट या क्रेडिट बैलेंस फ्रॉम बैंक कहते हैं। बैंक से ओवरड्राफ्ट बिजनेसमैन कर सकता है क्योंकि बिजनेसमैन का करंट अकाउंट होता है। बिजनेस चलाते चलाते वो कई बार कैश की जरूरत है, बैंक से एक लिमिट जारी करवाता है अपनी, जिसके कारण बैंक उसको ज्यादा पैसा निकालने की इजाजत देता है। इसके बारे में मैंने जो बेसिक टर्म्स थी उसमें वीडियो है, उसको देख सकते हो। तो क्रेडिट बैलेंस बैंक का हो सकता है, लेकिन कैश का हमेशा डेबिट बैलेंस होता है, ये याद रखना। ये था triple column cash book की कंप्लीट एंट्री और उसकी balancing. I think the students the whole concept is quite clear. थोड़ा लेंथी है, टेक्निकल है, एक बार सीख लिया, मन में बिठाया तो कभी नहीं भूलोगे। अगर कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं, वीडियो के उस हिस्से में जाएं, उसको देखें, इसको परमानेंटली दिमाग में बिठाएं, क्योंकि ये बहुत काम की वीडियो है भाई आपके लिए। एग्जाम में कंप्लीट जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होता है numerical, वो आता है जनरली Cash book से रिलेटेड। तो students I think the concept is now clear. Next video जो होगी इस चैनल पर वो होगी numerical on petty cash book, 26 number video ये मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, उसमें देखे। उससे पहले बहुत से वीडियो हैं economics, accountancy और कॉमर्स और मोटिवेशनल वीडियो इसी चैनल पर, उन सभी को देखें और नई वीडियोस आती रहेंगी, उनका भी इंतजार कीजिए। तब तक थैंक यू वेरी मच।